तेवल आपको औरली याद होनी चाहिए यह तेवल आपको औरली याद होनी चाहिए ज्यान देंगे साइन एक से लेके चार तक गिनती लिख दो 0 1 2 3 4 चार से डिवाइड कर दो चार से डिवाइड कर दो अंडरूट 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 अंडर और यह वन ध्यान देंगे यह रूर स larva two good यह से लेके नभाँ तक लगाता value बढती है doc यह साइन वाले कॉलम में बटा 0 से लगाता नभाँ तक वैलु बढती है शाईन जीरो की वैलू जीरो साइन 30 की वैलू बेटा 1 by 2, sin 45 की वैलू 1 by root 2, sin 60 की वैलू root 3 by 2, sin 2 की वैलू 1, cos में इसका उल्टा कर दो बेटा, यहां 1 लिख दो, यहां 0 लिख दो, यह root 3 by 2, यह 1 by root 2 बीच का विल्किल लिशी तरह है, और यह हो जाएगा 1 by 2, ध्यान देंगे, cos वाले कॉलम में 0 से लेके 90 तक लगातार वैलू घटती जाती है, ध्यान लखने मेरी बार, अब यहां पर आप देखेंगे, क्या देखेंगे ध्यान दो, कि आपने क्या देखा, sign 0 की value, cos 90 के बरावर है, sign 30 की value, cos 60 के बरावर है, sign 45 की value, cos 45 के बरावर है, sign 60 की value, cos 30 के बरावर है, क्या देखा आपने, sign 0 की value, cos 90 के बरावर है, application कैसे रहता इस टेवल का, यह आपको ध्यान देना है, ध्यान दो बटा, sign 0 की value, cos 90 के बरावर है, sign 30 की value, cos 60 के बरावर है, sign 45 कीa value, cos 45 के बरावर है, साइन साथ की वैलू कॉस तीस के वरावर है क्या देखा आपने क्या देखा आपने ध्यान देंगे आपने यह देखा यहाँ पर है कि साइन जीरो की वैलू कॉस नैंटी के वरावर साइन तीस की वैलू कॉस साथ के वरावर साइन पैतालिस की वैलू कॉस पैतालिस के वरावर और साइन साथ की वेलू पॉस तीस के बरावर जीरो और नब है कितना होगा नब है तीस और साथ कितना होगा नब है पैतालिस और पैतालिस कितना होगा नब है 60 और 30 कितना होगा 90 है ध्यान देंगे ऐसे दो एंगल जिनका सम 90 डिगरी हो एसे दो एंगल जिनका सम 90 डिगरी हो ने हम complimentary एंगल कहते हैं यानि कि पूरक अनुप कौण कहते हैं पूरक कौण ऐसे दो एंगल जिनका सम 90 डिगरी है eder me aap se prane Cha TIMbig red Peo Kiances 18 ी वैली क्या होगी आप क्या बताएंगे 14 गैल बताईए किसके बराबर होगी जांद French and equali Cush 50 के बराबर होगी यानि कि d бог the same 90 है यानि कि Complementary Angle Ho Gively Point Complementary Angle के लिए Sin और Cost की Value बरावर होती है अध़र इन दोनों रेसो को हम Complementary Researchों भी कहते हैं अब यहां से एक Redult निकल के आता है If Sin A equal to Cost B Sin A equals to Cost B then it implies that A plus B equal to 90 A plus B equal to 90 degree यह चीज हमारा एक Redult निकल के आया कि यह फिशन A equal to बी हैस यहने प्ल Avec का क्वीों डिगरी होगा तो अग्जाम किस तरह से आता है एक्जाम में कशव्ष आता है कि वीट्टा साइन 2 थीटा इकक वैल ट्वाजब कॉस्क्वर थीटा फाइंड शाइं स्थी थीटा विल्कुल इस कोशन आता है ध्यान देंगे विल्कुल इस तरह का कोशन आता है कि sin 2 theta equal to cos 4 theta then find the value of sin 3 theta sin 3 theta की value पूची गई है sin 3 theta की value ध्यान देंगे sin a equal to cos b sin a equal to cos b a plus b equal to 90 2 theta plus 4 theta equal to 90 यानि कि 6 theta equal to 90 theta की value कितनी आ गई 15 theta की value 15 आ गई हमें sin 3 theta की value निकाल नहीं है sin 3 theta की value 15 sin 45 sin 45 की value क्या होगी वेटा 1 upon root to answer 1 upon root to answer यह चीज आप डारेक्ट यानि कि a plus b 2 theta plus 4 theta 90 हुआ यह बेटा हमारा 6 theta हुआ 6 theta equal to 90 तो theta की value कितनी हुई 15 है यहां पर theta की value 15 foot करेंगे sin 45 और sin 45 की value क्या लिखी मैंने बेटा 1 upon root 2 बोलो बेटा के लिए यार सवी बच्चे बोलेंगे बेटा एक बार जल्दी से सभी बच्चे मैसेज करेंगे फैकल्टी अंडरेस्कोर मैसेज पर सभी बच्चे मैसेज करेंगे बेटा clear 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 और बच्चे बच्चे अपने नाम से जॉइन करें ज्यादा वैटर होगा हम नाम लेकि बोलेंगे तो आपका चल्डी होगा chiइर बेटा एकने डाकी हम दिश्याль बेटा नहीं सुन सकते आपकी विस्याल 되어 संहें पर सकते हैं क्लियर जती फटावंद कोपी करें फिर मैं आगे कराता हूं बैता रहे है कौपी कर लिया दन गौरब राथी दन चलो नेच्ट दन दन गौरब सिंग चलो देखो नेच्ट बेटा सभी बच्चे बेटा आपने जॉइन जो करेंगे बेटा आपने नाम से करेंगे प्लीज देखो इसके बाद इसके बाद ध्यान देंगे 10 थीटा साइन अपन कॉस बेटा एक कोशन पूछा जाता है यह कोशन यहां पर बेटा पूछा जाता है ध्यान देंगे समझो कि फाइंड़ वेलू फैन नाइन टी टेन नाइन टी की वैलू पूछी गई है और चार अप्सन देता है पेटा चार अप्सन देता है फर्स्ट अप्सन देता है अंडर रूट तीसरा ओप्षन देता है ध्यान देंगे कि कंसीडर आज इंफिनिटी कि कंसीडर एंफिनिटी कि और चौथा ओप्षन देता है नोट डिफाइन चार ओप्षन देता है ध्यान देंगे तो यहां ध्यान देंगे हमने जो 10th क्लास की बुक पड़ी है हमने बेटा उसमें बेटा हमें केवल NCRT ऐसी बुक है जिसे हम बेटा कोट में पेस कर सकते हैं बहुत बच्चों ने 1090 की वैलू इंफानाइट पड़ी होगी लेकिन सही आंसर होगा वह नौट डिफाइन होगा इसका जो सही आंसर होगा नौट डिफाइन होगा क्योंकि 10th क्लास की बुक में NCRT में यह नौट डिफाइन लिखा हुआ है और नीचे इस टार में लिखा हुआ है कंसीडर इइंफिनिटी इन दोनों आप्शन में से जब कोई कोई एक आप्शन होता है तो वही इसका आंसर हो जाता है लेकिन दोनों आप्शन होने की कंडिशन में इसका जो करेक्ट आंसर होगा वह नौट डिफाइन होगा कई बार यह दोनों आयाते हैं यह इन दोनों में से कोई सा एक आप्शन होता तो हम उसी को टिक कर देते लेक लिया कि बेता सबी बच्चे वोल ऑब यहांपर भी आपने क्या रिखा किलिया यह यहांपर भी आपने क्या देखा यहँआंपर विभा आपने बहुत इंप्वर्टन चीज धेखिस नेड़ीया 310-93 busy वही value caught 60 की है जो value 10 45 की है वही caught 45 की है जो वालू 10 60 की है वही बेटा caught 30 की value है यानि कि complimentary angle के लिए 10 और caught की value बरावर हैं तो हम कह सकते हैं 10 और caught दोनों बेटा complimentary ratio है 10 और caught दोनों ही complimentary ratio है इसको हम लिख सकते हैं कि 10A A equal to cot B, यहां पर हम लिख सकते हैं, if 10 A equal to cot B, 10 A equal to cot B, then it implies that A plus B equal to 90 degree, 10 A equal to cot B, तो हम का लिख सकते हैं a plus b equal to 90 degree दूसरा दूसरा है इसमें एक रजल टौर बनता है कि इसको मैं बनापन 10 लिख दूँ तो if 10 a 10 b 10 a 10 b equal to 1 10 a 10 b equal to 1 and then it is implies that a plus b equal to 90 degree कि a plus b का सम 90 degree है तो 10 a 10 b का प्रोड़क्त हमेशा 1 होगा और यदि 10 a equal to cot b है तो a plus b का सम बेटा 90 होगा ध्यान देंगे मैं क्या कह रहा हूं कि 10 a equal to cot b है तो a plus b equal to 90 for example example question मानुश स्थरे आता है कि कि if 10 2 theta equal to cot 4 theta find find 10 3 theta यह question भी बन जाता है बेटा यह भी पूछा हुआ क्या है कि 10 2 theta equal to cot 4 theta है तो 10 3 theta की value पूछी गई है 10 a equal to cot b then a plus b equal to 90 10 equal to cot b a plus b 92 theta plus 4 theta कितना हुआ 6 theta 6 theta equal to 90 theta equal to कितना है 15 हमें निकालना है 10 3 theta तो 10 3 theta की value क्या होगी 10 45 और बेटा 10 45 की value देखो कितनी है 10 45 की value बेटा वान है तो answer क्या होगा हमारा one होगा वान बिलकुत सही जवाब आदेश बिलकुत सही जवाब गौरब राठी बिलकुत सही जवाब हाँ बेटा आप सभी बोलो बेटा के लिए कि लिए जल्दी कॉपी करिये फटाबट से किलियार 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 एक्सिलेंट किलियार सा एक एक चीज बेटा किलियर होनी चाहिए आपको कि एक एक चीज बेटा किलियर होनी चाहिए आपको कि आपको कि एक चीज बेटा आपको कि यदित डन चलो देखो इसमें आप दूसरा जो टैने टैन्वी वाला है ज्यान देंगे यह जैसे और एजामपल कई बार कॉर्शन आता है वेटा यहां पर है यह लिखा हुआ है कि तैन 35 65 की बैलू पूछी गई है तैन 25 ton 65 की बैलू तो मैंने क्या बोला कि a प्लस b का सम 90 है तो तैन डोनों का सम 90 जि exhaustion किशिए दिएंट 25 cannot 95 है 25 पैसट किटना हो गया बिटा नबह हो गया और डार इसका प्रोडक्ट आप लन lain गोड़क्ट अब लिखेंगे द्यान रखना डार्यक्ट इसका प्रोडक्ट न हिंगे कुछ भी नहीं सोचेंगे कि यद्ध हमें लेखा हुआ है जब एक तैन के चारीज तैन-पचास कि दोनों का सम्ना इंटि दारेक्ट इसका प्रोड़क्ट आप पन लिखेंग डारेक्ट जहां पर दो एंगल का सम 90 डिग्री है तो टैने टैने बी का प्रोड़क्त हमेशा बेटा बन होगा पॉसल में बहुत आएगा देखना आगे जल्दी से कॉपी करिये फटाफाट का डन चलो नेक्स्ट में देख। जह होता है हमारा सेख थीटा यह कोस का उलटा होता है वन का वत रूट थी कि अंदरूट टू को टू जिरोपल द्रिफाइं को हमारा कोस्थ होता है वह साइन का पर ईपंगा जो वेलू सेज जी रों की से우ीं तो में किसना जो वेलू से शेक साथ है जो वैलू से कुछ कि वही बेटा को सेख 45 की है वही को सेख 45 की है कि हमेटा क्लास की टाइमिंग यही रहेगी हमेशा विशाल चिंता मत कर यह यह आपने कॉपी कर लिया होगा कि देखिए कि यहां पर तो कह सकते हैं इफ सेख ए इक्वल टू कॉसेख भी सेख ए इक्वल टू कॉसेख भी देन इट इज इंप्लाइज देट ए प्लस बी इक्वल टू 90 यह भी सेख और कॉसेख दोनों कॉंप्लिमेंटी रेसो होते हैं सेक और कुसेक बेटा कॉंप्लिमेंटी रेसों होते हैं, साइन और कॉंप्लिमेंटी रेसों होते हैं, तैन और कॉंप्लिमेंटी रेसों होते हैं, इसका मतलब तीन कॉंप्लिमेंटी रेसों हो गए बेटा, साइन, कॉंप्लिमेंटी रेसों हो गए बेटा, साइन, कॉंप्लि सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन प्रेस करें ताके सभी नोटिफिक्शन आपको टाइम टाइम पर मिलते रहें